हेलो, वेलकम बैक. आज मैं आपको ना पाइपिंग लगाना सिखाऊंगी, gum piping। चलो शुरू करते हैं। तो ये मैंने कमीज़ को सिलाई कर लिया है, ये नीचे से फोल्ड भी कर लिया है और यहाँ पे मैं ना मैंने मार्क लगा लिए है। यहाँ पे देखो हिप है, मैंने मैं सिर्फ घेरे को जो चाक होते हैं ना वहाँ पे पाइपिंग लगाने वाली हूँ। ये जो हिप का जो यहाँ पे मार्क होता है, हिप की सिलाई लास्ट होती है जो यहाँ पे सिलाई लगी हुई है और यहाँ पे मैंने मार्क करके इतना कपड़ा मुझे फोल्ड करना है। जितना कपड़ा फोल्ड करना है उतना मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया है। जो मार्क किया है ना वो आप देख सकते हैं फैब्रिक की सीधी साइड से किया हुआ है, ये उल्टी साइड है, ये सीधी साइड से मैंने फोल्डिंग का मार्क लगाया हुआ है। सभी चारों साइड में, चारों साइड इसको पाइपिंग लगाऊंगी तो चारों साइड मैंने इसी तरह मार्क कर लिया है और सीधी साइड से मार्क किया है जितना कपड़ा अंदर फोल्ड करना है। तो अब ये मैं अब इसको मैंने उल्टा कर लिया है कपड़े को। ये सीधी साइड है, यहाँ पे देखो ये मार्क लगा हुआ है, ये सीधी साइड है। तो अब मैं उल्टा कर लिया है मैंने कपड़ा, उल्टी साइड से मैं पाइपिंग लगाना शुरू करूँगी। तो ये है उल्टी साइड, ये नीचे आप देख सकते हैं मैंने बॉर्डर यहाँ पे जो घेरा होता है उसकी फोल्डिंग की हुई है। तो ये पाइपिंग लगाने बनाने के लिए ना ये फुट लगता है, ये सिंगल फुट होता है, तो इससे पाइपिंग बहुत अच्छे तरीके से बनती है। और जब मैं कमीज़ वगैरह पे कहीं भी लगानी भी है तो भी मैं ये वाला फुट यूज़ करती हूँ, आसानी से ये भी मार्केट से मिल जाता है। तो इसको चेंज करने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। इसको मार्केट से जब आप लेने भी जाओ तो इसको भी पाइपिंग वाला फुट बोल के आप ले सकते हो, तो आसानी से मिल जाता है। तो ये ना एक मैंने स्क्रू ड्राइवर लिया है, ये यहाँ पे एक स्क्रू होता है, इसको खोल लेना है, इसका जो ये वाला फुट है इसको निकाल देना है। तो इसकी जगह सेम उसी तरह ये वाला फुट जो है वो लगा देना है। तो ये जो मैंने थोड़ा सा इसमें स्क्रू ना थोड़ा सा ऐसे फंसा लिया है, उसके बाद फिर मैंने वो फुट उसमें एडजस्ट करके स्क्रू में तो इसको अब टाइट कर दिया है। तो यहाँ पे भी मैं एक मार्क कर देती हूँ ताकि मुझे आइडिया रहे। तो अगर ये कपड़ा आपका कम ज़्यादा है तो आप उसके हिसाब से इसको बराबर कटिंग कर लें। ये दो इंच है, जो फोल्डिंग है ना दो इंच है, पाइपिंग के लिए इतनी फोल्डिंग लगती है अगर आपको तुरपाई करनी है तो। अगर आपको सिलाई मारनी है तो आप डेढ़ इंच भी ले सकते हैं।
पाइपिंग के ऊपर सिलाई लगाने से पहले ना ये इतना सा जो मैंने आपने देखा ना मैंने छोड़ा हुआ है एक तकरीबन एक इंच तो ये छोड़ना है। अब ये मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ, ये जो पाइपिंग का खुली वाली साइड है, ये इस साइड आएगी, जो मेन पाइपिंग है, डोरी वाली पाइपिंग है, ये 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 वाली कमीज़ की साइड में जाएगी। तो इसको इस तरह से सीधी सिलाई लगा देनी है। तो ये जो मैं सिलाई लगा रही हूँ ना, ये बिल्कुल पाइपिंग जो डोरी होती है, इसमें पाइपिंग के बिल्कुल जड़ में लगानी है। तो इस तरह से इसको ऊपर तक सिलाई जब यहाँ पे पहुँच जाओगे, ये देखो ये यहाँ पे हिप की जो लास्ट सिलाई होती है यहाँ पे लगी हुई है फिटिंग की, उसके ऊपर से डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा हमको पाइपिंग लेनी है ताकि इन फ्यूचर इसको खुला करना है तो पाइपिंग कम ना पड़े, इसलिए एक्स्ट्रा लगाते हैं। तो देखो यहाँ पे सिलाई लगा दी है, अब यहाँ पे भी मैं पाइपिंग अटैच करके दिखाती हूँ आपको। तो ये जो मैं पाइपिंग लगा रही हूँ ना, ये पाइपिंग फुट मिलता है आपको लोकल मार्केट से आसानी से मिल जाएगा, जहाँ पे धागे वगैरह मिलते हैं, तो सुइयाँ वगैरह धागे वगैरह मिलते हैं, वहाँ पे ये मशीन का फुट मिल जाएगा। ये सिंगल फुट होता है पाइपिंग लगाने वाला। तो आप किसी भी शॉप पे जाके आप ऐसे पूछ सकते हैं, बोल सकते हैं कि पाइपिंग लगाने वाला सिंगल फुट दे दो, तो इस मिल जाता है आसानी से, सस्ता आता है। तो ये देखो इस तरह से मैंने लगा लिया है। इसी तरह से मैं ना बाकी के पल्लों को भी इस, इसी तरह से अटैच कर लूँगी। अब मैंने ये पल्ला सीधा कर लिया है। ये जो मार्क लगाया हुआ है ना, इसको थोड़ा डार्क कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। ये जो पहले मार्क लगाया था ना मैंने, यहाँ तक कपड़ा फोल्ड करना है, फोल्डिंग आएगा। तो इस तरह से देखो एक फोल्ड फिर दूसरा फोल्ड करना है इस तरह से। तो अब मैंने ये कपड़ा सीधा किया हुआ है, सीधी साइड में जो मार्क लगाए थे, दूसरी बार आपको फिर से बता रही हूँ, एक फोल्ड ये दूसरा फोल्ड, ऐसे फोल्ड करना है ऐसे, ठीक है। पहले पाइपिंग को फोल्ड किया, फिर उसके ऊपर से जितने पट्टी मार्क तक आती है वहाँ पे फोल्ड कर दिया। तो ये जो मार्क किया है इसके ऊपर बिल्कुल मैंने इसको सेट कर दिया है ऐसे। तो इसके ऊपर बिल्कुल जड़ में यहाँ पे सिलाई लगानी है, पाइपिंग की जड़ में सिलाई लगानी है बिल्कुल। तो वहाँ पे फिनिशिंग से दूसरी साइड आपको सिलाई दिखेगी। तो इस तरह से बिल्कुल जड़ में सिलाई, अगर आप वैसे तो आप सिंपल फुट से भी लगा सकते हैं, लेकिन पाइपिंग हमेशा जो फिनिशिंग वाली अच्छी पाइपिंग लगती है वो सिंगल फुट से ही लगेगी। तो आप फुट ज़रूर ख़रीद लें। ये जो पाइपिंग है ना, ये मैंने खुद बनाई है घर पे, तो आप खुद इसको खुद भी बना सकते हैं, मतलब कि रेडीमेड भी ले सकते हैं, आप खुद घर पे भी बना सकते हैं इसको बहुत आसानी से। उसका वीडियो मैंने पहले अपलोड कर दिया है इसका कि पाइपिंग कैसे बनाते हैं घर पे, तो आप वो वीडियो जाके ज़रूर देख लें मेरे चैनल पे। तो आपको आसानी से समझ आ जाएगा। बहुत ही आसान तरीके से मैंने वो पाइपिंग बनानी सिखाई है। ये जो पाइपिंग मैं लगा रही हूँ, ये मैंने खुद बनाई है, ये रेडीमेड पाइपिंग नहीं है। तो चाहो तो रेडीमेड पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो देखो मैंने यहाँ तक सिलाई कर दी है, उसको पूरा अंदर तक फोल्ड कर दिया है। अब यहाँ पे ना इसको ये जो कपड़ा मैंने जो पाइपिंग वाला जो एक्स्ट्रा छोड़ा था, अब इसको ऐसे फोल्ड करना है यहाँ से ऐसे। तो यहाँ पे मैं तुरपाई करने वाली हूँ। अब चाहो तो सिलाई लगा सकते हैं, बट यहाँ पे तुरपाई बहुत अच्छी लगती है, तुरपाई करूँगी। तो ये जो कपड़ा एक्स्ट्रा जो मैंने पाइपिंग का पीस छोड़ा था, इसको ऐसे यहाँ पे फोल्ड करना है। फोल्ड करके इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। तो ये बहुत ही अच्छे सफाई से ये फिनिशिंग से पाइपिंग रेडी होती है। तो आप ये इस तरह से ज़रूर ये वाले जो ट्रिक है यूज़ करना। तो ऐसे इसके ऊपर मैं अब कच्ची सिलाई लगा दूँगी। आप चाहो तो नहीं भी लगा सकते, डायरेक्ट तुरपाई भी कर सकते हैं। तो मैं कच्ची सिलाई लगा दूँगी ताकि अच्छे से सेट आ जाए, नहीं तो आप जो रेगुलर पक्की सिलाई होती है वो भी लगा सकते हैं। तो वो आपको उल्टी साइड से करके लगानी पड़ेगी। ये मैं सीधी साइड से कच्ची सिलाई लगा रही हूँ। तुरपाई करने के बाद इसको निकाल दूँगी। तो इस तरह से ये पाइपिंग लग गई है। अभी मैं आपको चारों पाइपिंग जो चारों पल्लों की है वो दिखाती हूँ। ये देखिए गुम पाइपिंग ये लगी है। बहुत ही आसान और सिंपल तरीका था, बहुत ज़्यादा मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ी, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है मैंने। ये पाइपिंग घर पे बना सकते हो आप, उसका वीडियो अपलोड किया हुआ है तो आप वो वहाँ से चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लेना। गुम पाइपिंग लगाने का ये बहुत ही अच्छा तरीका मैंने आपको बताया है। सिर्फ दो सिलाइयाँ लगी हैं इस पर, तो ये रेडी हो गई है। तो चलिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.